गुद मॉर्निंग टॉल फ्यू आज हम लोग देखेंगे सी नाइन जो कि आपको पेपर हो जाता अधिगम के लिए आकलान इसके अंतर्गत आज हम लोग यूनिट 4 देखेंगे यूनिट 4 में आपका यूनिट 4 पेपर का नाम होगया वैक्ति गषत मनो वैज्ञानिक आकलान इसके अंतर्गत आज का जो हम लोग का टॉपिक होगा रूची के प्रकार तो आज का जूपिक है आज का जो टोपी के रूची के प्रकार जो कि बीएट सेकेंड येर वालों के लिए है और आज हमारा लेच्चर संत्य हो जाएगा 11 हो जाएगा दूदो जैसे कि मैं आप लोगों को कल की कख्षा में क्या बताय था रूची का अर्थ बताय था रूची के लच्चन या विशेश्टा के बारे में बताय था तो रूची का अर्थ का मतलब मैंने आपको थोड़ा सा बताया था, उसके बारे मैं थोड़ा सा पूर बताया देता हूं, दिन करता हूं, कि रूची का अर्थ था इंट्रेश, यानि कि वह किरिया जो व्यक्ति के आंतरिक, यानि अंदर से, जो व्यक्ति किसी चीज के बारे म नज सब्सक्राइक्ष प्रति तो क्या करता उसका रूची घंघता अगर इसकी विश्यक्ता के अंतरगत मैनने आपको कल बटाया था बिश्यक्ता देखते ते जिसकेtar... पहलेब मैंने बता था ध्यान के एक पाग्रता इनी की इस कारे में क्या मैंने बता है लगा कर ने बताoli ुस्कारिये में अप्रूर्णूर्प्षर अपनी ध्यान लागते हैं। दूसरा माइने आपको बताया था।ili outlook अंतरगत कि यह बताया था कि हमारे अंतरगत् यहांनि कि हमारे सोच के अंसर quickly हमें प्राप्थ होती है इछ सब्सक्राइस, के रहेुआ हो प्राप्थ होती है तो उसे क्या हुजाती है तेजी आजाती है 3 थेश्रा महने आपको बताया है आनंद होना यानि कि जब वहन उस कारे को कर लेते हैं करने के द्बाद हमें जो सकष्ष्वलता की प्राप्ति होती ह् Åh exists कह रहिए उसका का्रे की पृत्ति हम या महां चिमि मिलती है और चौता मैंने आको बताया स्तीर्टा मतला किसे चितता है? क्या बतायता है? लेकिन उसके जो कार्य करने की सुधिर्धा होती है वन् anch Martain Workshop जो चित न अनुगे से बता था, कि सब्सक्रां की लिक्ति लिस्चता मध्वात्ता है है रूची के दो प्रकार होते हैं नमबर वन आता है जन्म जात रूची और नमबर टू आता है और जित रूची ये जो प्रकार है रूची के यमके तो दो तो चलिए अब हम लोग देखते हैं जन्म जात रूची क्या है ? तो जैसे मैंने आपको बता है रूची के दो प्रकार जन्म जात और दूसरा परचित जन्म जात' रूची क्या होती है य Sky कि जन्म जात होती है, यानि कि जन्म सही होता है, जो रूची अपने आप ही वेक्ति में उत्पन होता है, देखे, हम लोग देखते हैं, बहुत ऐसे बच्चे को देखते हैं, जो जन्म के बाद से, जैसे जैसे उनके में ब्रीधी होती है, तो ब्रीधी होती है, उनमें अपने आप किसी चीज के परदी क्या हूता है , इंट्रेश्ट ज्यजग नहीं लगता है रुचिया जो ÖTV, में क्या होती है , जिसी क्म्तिति का स्वुते है डिजाइ कि राध्य को क्या देखती है जैसे जैसे उनका मांसिक सारिरिक जायरिक को अभिकास होता है वैसे वैसे उनमें क्यव होती है स्वयम से मुत्पन को थे चली है। यानि कि बढ़ते चली जाती है जो कि क्या होता है या ज़न्वजात किया हैं। जैसे कि उसके अंतरागत है किसी बच commencement को पढ़ने में जाधे रूच ही, जयानि कि व Prague देखते हैं, कि आप 선 ने रहता है। जब देखिए वह हमेशा क्या आता है फाइसन में ही रहता है किसी कुछ लोग देखते हैं कोई व्यक्ति को देखते हैं क्या होता है व्यवसाय के छेत्र में ज्यादा रूची होता है क्या हो व्यवसाय के छेत्र में कैसे होता है तो जन्मजात यह जो होता है स्वत यानि स्व जात प्रविर्तिया रहती है जिसका अधार मनुस से की जन्म जात प्रविर्तिया रहती है उसे जन्म जात रूचिक कहते हैं है यानि जो सवत लगु Farm घर से खाने में रूचि मैंने आपको बताया पढ़ने में जहां कुछ बच्चे करने में क्छी किशा ओर सिजा बटकशन था इसमें दैसे कि, करने जैसे कि देखे अब दूसरों को ग्रांट करने से मल्ना किया होता है जापनो किसी वेक्टी को देखते हैं कि कुछ वह क्या करता है, कार्य कर रहा है उसमा उस वैशहाय के प्रती क्या हो जाता ह। कभी-कभी यह लोग यह भी देखते हैं। कोई छादर क्या होता है। बहुत कमजोर होता है अगर सिछ्छा के चत्र में देखते हैं। तो अगर उसका दोस्ती एक अच्छे स्टुडेंट से हो जाता है। जो पड़ा लिखा हुए बच्चा हो तो क्या होता है वह उसको देख कर सिखता है यानि कि उसको ग्रान काता है वह जानने का प्रयत्ना काता है कि वह लड़का कैसे पड़ रहा है तो यह क्या होता है अर्जित अर्जित मतलब दूसरों से प्राहप्त करना से तो छलिनिन देखते हैं अरजित रुची क्या है के इता है वाता वरण के प्रभाव वाता वरण कि प्रभाव प्राप्त रूची और जीट रूची कहलते चलोड़ नहींिकि वाता वरन के त suspicious से दूसरे को देखकर हमारी अंदर जो इच्छाय प्रकट होती है और जो इच्छाय प्रकट होती है उसके अंतर्गत जो हम लोग काले करते है चाहे है जो आपक्रिक्ण प्रियांग रएध्य दूसरा कमजूर आपका जो कमजूर होता है उससे कुल सीखे। गाने में किसी को के तो आते हुए तो संड़ते रहता है अपने आपको प्रयत्र न करता है उससे अच्छा मैं करूँ तो मैं आज़ित करना। व्यवसाय में कैसे हो जाता है। व्यवसाय में हम लोग देखते हैं क्या। और जीत रूची कहलाता है, अब हम लोग देखेंगे बच्चों की रूची परिक्षन के बारे में, कि बच्चों की रूची परिक्षन क्या है, तो चलिए देखते हैं, बच्चों की रूची का पता लगाने के लिए, बच्चों की रूची परिक्षन से क्या ताथ पर है, द परिपिक मनुसीह का अपने अंतरगत सोस्टे हैं वह अपने अंतरगत किशी को पुछ है किशी को खराब लगता है अच्छा लगता है तो बहुत खुश होते हैं, खराब लगता है तो उससे क्या करते हैं, घरीना करते हैं, ठीक उसी परकार अगर बच्चों में अगर हम देखते हैं कि रूची का परिक्षन कैसे करते हैं, बच्चों में रूची के बारे में कैसे पता लगाएंगे, तो उसक लेकिन अगर बच्चे को वह चीज अच्छा नहीं लगता है कोई वीवस्तु तो क्या होता है या तो उसका उत्तर ना में होता है और उस चीज को लेने से क्या करता है हिचकता है क्यों हिचकता है क्यों हिचकता है क्योंकि वह चीज उसको ना पसंद है तो इसी प्रक्रिया के द्वारा ही हम लों क्या करते हैं बच्चों में रूची परिक्षन की जाच करते हैं जो कि क्या होता है बच्चों के मानसिक प्रवीति यानि कि मानसिक अंदर उनके सुमच समझ के अंतरगत होता है तो चले देखते हैं क्या कहता है कहता है कि बच्चों की रूची पता लगान के लिए विभीन रूची परिक्षनों का निर्मान किया जञाता है जैसे कि कोई बच्छे के लिए खेलने के लिए बहुत सारे परिक्षन कर जेता है किसी को खाने का है तो इसके लिए बहुत है किसी को पढ़ने के लिए यानि कि बहुत सारे परिख्षनों का परयोग किया जाता है अब कोई ज़रूरी ने कि सारे परिख्षन सारे बच्चेा को य로 का हो 100% सही हो उसमें कुछ के लिए सही होता है और कुछ के लिए विकार भी हो जाता है आगे क्या कहता है? जिसमें उनके विवीद, रूचियों से संबंदित पत संबलित होते हैं, यानि कि जितने भी उनके इंट्रेस से संबंदित चीज होते हैं, वो क्या होते हैं, उसमें संबलित होते हैं, यानि कि उसको एकत्रित किया जाता है, वच्चों के मानसिक्ता के एकार्डी, यानि कि अ सम्लित किया जाता है तो उसे अंतरगत क्या होता है तो कुई जरूरी नहीं कि अगर हम 10 बचों के लिए अगर 1 और खेला अगल और रखते हैं हाँ एक को जरूरी लेगिए यह दौश की लेख्वल सही हो नई वह पूछ बच्चों Dash दीक यह गलत विस का उसकता है कि एक स्वेश lly के अच्छा लगता हौई दो वही क्याता है स्वम्मलित होते है जिसका उत्तर उर्वक्चों को उत्यों हाँ या नाम देने के रूप में होता है अब दो प्रीशत होता है क्या बच्चे को चीज लिखाते है कि है यह आपको पसंद है अगर बच्चे को पसंद है तो हां कहता है अगर बच्चे को पसंद नहीं तो गता hoop सिगा.. के से जिसको क्या करते हैं छोड़ देते हैं वह ही कहता है कि जिसका उत्तर व्चों को हाय ना करूप में देना होता है उनके द्वारा दिये गए उत्रों की गरящा । अब यह जो हाय ना में उत्तर दे रहें हैं उनकी गलना करके उन बच्चों के बिभील रूचियों का पता लगाते है, यानि कि यही हाँ और ना में उत्तर देना ही बच्चों का क्या होता है, रूची का क्या करना होता है, पता लगाना होता है, यही होता है यानि कि बच्चों की रूची परिक्षन, यानि कि इसके अंत अंतिर अंतरगत बच्चोंके एक engine को समेलत किया तो यह यह आज आपके बच्चों की परिक्षन के बारे में तो आज हम लोगों कि हैं। आज हम लोगों ने देखा कि रूची के प्रकार के बारे में है, तो रूची के प्रकार के अंतरवगत हमने फिर आपको बता रहा हूँ कि हमने दू प्रकारों को देखा है, एक था जन्मजात, जो वेक्ति में स्वाता उत्पन होती है, दूसरा था अरजित, जो वेक्ति क्या तो बच्चो के रूची परिक्षन के अंतरगत क्या हम लोगों ने द TWO लोगों को कैसे किसी चीज के प्रति हो उत्पन होती है कैसे हमीं मालूम चलेगा , तो हमने क्या बताया उनकी अंतरगत सभी年चाव को क्या Technology जेता है सम्मिलित किया जेता है सम्मिलित करने के बाद बच्चे जो हां या ना में उतर देते हैं जो हां या ना में उतर देते हैं उसके द्वराम क्या करते हैं उनके रूची परिक्षन का पता उन रूप से क्या करते हैं लगाते हैं तो माइडियरे स्टुडेंट आज का जो हम लोगों का क्लास था रुची के प्रकार बज्चों की रुची परिक्ष्टन सो थैंक यू आप नाइस टेर